तो दोस्तो मेल इनफाटिलिटी इसका प्रॉब्लम आजकल हमेशा देखा जा रहा है और दिमब दिन बड़ भी रहा है इसकी बज़से काफी सारा लोग परिशन है और हो सकता है आप भी परिशन हो तो दोस्तो देखिए हाजबेंड और वाइप दोनों कपल का जब काफी दि ट्राइक करने के बाद नैचरली कॉंसिट नहीं होता है और법 कोच जाच कराता है सचमें किसका प्रॉब्लम है देखा देखाजा तो दोनों कॉंडिशन हैं, male infertility और female infertility, female infertility का problem का भी ज़्यादा कम देखा जाता है, लेकिन male infertility का problem सब से ज़्यादा देखा जाता है, तो आज की वीडियो की माध्म से मैं male infertility के बारे में बताऊँगा, आने वाला एक वीडियो आएगा बहुत जल्द, वहाँ पर मैं अगर आपको पता चलना चाहिए कि आपका सच में मेल इंफर्टली का प्रोब्लम है या नहीं या तो पीर साधी के बाद चोंज भाट जोब आपशेर old warfare. कर रहें फिर भी प्रेग्नेंसी नहीं आ रहा है और खुझ से अगर आप देखना चाहता है कि सच में अगर आपका कोई भी इन फटिलिटी का प्रोब्लम है या नहीं तो भी आप कर पाएंगे इसका सिंपल तरीका क्या है मैं आप लोगों को अभी समझा देता हूं देखे इ इसके अंदर क्या क्या टेस्ट आता है कितना कौश्ट लग जाता है कहां से आपको करना है डीटेल्स में आपको समझाओंगा इसलिए सभी के पास रिक्वेश्टे वीडियो को कहीं भी स्किम मत कीजिएगा सुरू से लेकर लाश्ट तक देखिए आप लोगों को कॉम्प् पर पहली बढ़ाएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना पासमेर बैल आइकोन को भी और प्रेस कर देना सो हैलो दोस्तों गुडिविनिंग मेरा ने में अजन मांती और आप सभी लोग देख रहे हैं मेडिकल सौल बर यूट्यूब चैनल तो चलिए सुरू कर लेते हैं तो दोस्तों यह मेल इनफाडेलिटी प्रोफाइल टेस्ट इसके अंदर काफी सारा टेस्ट आता है एक चीज को में डीटेल्स में आपको समझाने का कोसिस करूंगा और जो टेस्ट बहुत ही कमप्राइज में हो जाएगा एक प्रोफाइल टेस्ट आपको करना काफी ज़् नगेल्स कामें पहले बहुतस है काफ़ी सारा चीज देखाजाता है इस पार्म का कॉछल बार्फोका बर्फेसे नोर्मिल है या तो फिरन मलें आपको सब्सक्राइज कराने के लिए धियुभल है या नहीं हो देखा जाता है तो semen analysis आपको सबसे पहले करना है, उसके बाद एक और चीच, semen culture, तो semen culture भी आपको करना पड़ता है, क्योंकि semen culture करने के बाद आपको देखना पड़ता है, कि आपका semen में actually कोई भी infection present है या नहीं, कोई भी micro bacteria present है या नहीं, तो कौन सा antibiotic आपको देना पड़ता है, जो कि, जो micro bacteria को खतम करने के लिए, ओ देखा जाता है, उसके बाद आता है, CBC test आप देख सकते हैं, CBC यानि complete blood count, एक blood test होता है, तो blood test इसके अंदर काफी सारा test आता है, जैसे कि RBC, WBC, platelet, total count आपका blood का, white blood cells, red blood cells, काफी सारा चीज देखा जाता है, हेमोगलोबीन भी देखा जाता है, देखा जाता है कि आपका सरीर में कोई भी infection बगरा फ्याल चुका है, यानि ओ देखा जाता है, हिमोग्लोबिल लेबल कितना है वो भी देखा जाता है RBC लेबल भी देखा जाता है अगर हिमोग्लोबिल लेबल कम होगा तो spam का production में काफी ज़्यादा दिक्कद आएगा उसके बाद आप इस साइड में देख सकते हैं एक test है ABORH ABORH का मतलब है कि एक blood group test group test करना भी काफी ज़्यादा ज़रूद है अगर आगे चलके अगर आप लोगों का कोई भी surgery करना है सच में problem है तो surgery करने के लिए अगर आपको blood देना है तो पहले से आपको आपका blood group पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसके इलबा आप इस जगा में देख सकते हैं एक test है तीन test है इसको thyroid profile बोला जाता है Ft3, Ft4, TSH Ft3 का मतलब है free triodothironin Ft3 उसके बाद Ft4, free thyroxin Ft4 और TSH का मतलब है thyroid stimulating harm एक thyroid profile है आपका सच में शरीर के अंदर देखा जाता है कि thyroid का problem है या नहीं thyroid जादा बढ़ चुका ही या नहीं thyroid जादा बढ़ जागया तो sparm का production में भी काफी ज़्यादा problem आएगा और भी काफी सारा problem आ सकता है उसके बाला इलबा और एक test है आप देख सकते है testosterone testosterone एक hormonal test है आपका सरीर में actually देखा जाता है कि hormonal testosterone आपका सरीर का level कितना है testosterone का कमी की बज़े से आपका sperm का production में काफी सारा दिक्कत आएगा और pregnancy नहीं आएगा इसलिए testosterone टेस्ट करना भी बहुत ज़्यादा ज़रुई है उसके हिलाबा थोड़ा नीचे चलता हूँ और इस जगह में आप देख सकते हैं एक important चीज़े एक important test आता है जिसका नहीं FSH FSH का मतलब है follicle stimulating hormone एभी एक टाइप का hormonal test है एभी आपको करना काफी ज़्यादा ज़रुद है देखा जाता है कि आपका शरीर में follicle stimulating hormone कम है या तो फिर बढ़ चुका है देखा जाता है उसके बिलाबा और एक test है LH LH का मतलब है leutaining hormone एभी एक hormonal test है देखा जाता है कि इसका actual range कितना होना चाहिए यानि कि कितना present है उसके इलाबा और एक test है HPLC HPLC का मतलब है कि यह पर देखिए high performance liquid chromatography यानि कि एक HP electrophoresis जिसको बोला जाता है या तो फिर आप सहल सरल भासा में आप बोल सकते हैं कि थैला समी आपको हुआ है या नहीं पता चल जाएगा थैला समी अगर आपको हुआ है तो hemoglobin level भी कम आता है जिसकी बदसे आपका sparm का production में काफी ज़्यादा दिक्कत आएगा इसलिए HPLC टेस्ट करना भी आपको बहुत ज़्यादा जरूई है उसके लबा और एक test है CRP CRP का मतलब है कि C-reactive protein आपका blood का protein में कोई भी infection बगरा फ HAB virus के बारे में आप लोगों को पता ही चल जाएगा और HAB 1 & 2 उसका length आपको करना चाहिए अगर आपको HAB हुआ है तो भी काफी सारा problem आपका जिसको blood brown virus screen भी बोला जाता है यानि कि आपका sperm का उपर effect पड़ेगा और आपका pregnancy नहीं आएगा उसके लबा और एक test है आप दे जरूद है उसके लबा थोड़ा नीचे चलते हैं और नीचे जाने के बाद आप इस जगह में देख सकते हैं और एक test है BDRL BDRL भी एक टाइप का AJB जैसा टेस्ट है एक viral screen ब्लाट का टेस्ट है यह भी देखा जाता है कि आपका सरीर में एक्चुली कोई भी viral screen affected हुआ यह नहीं देखा जाता है उसके लबा और एक टेस्ट करना चाहिए ECG करना काफी ज़्यादा जरूद है जिसको इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफी बुला जाता है और ECG करने के बाद आप आपको पता चल जाता है कि आपका हाड में कोई भी हाड related problem है नहीं हाड में ब्लोके जया नहीं हाड अनुद मैयोकाडियल इंफेक्शन हो या नहीं हाड में कोई भी और भी अलग सा कोई भी प्रॉब्लम हिया नहीं ओ देखा जाता है अग्चुली अगर आपका हाड में प्रॉब्लम आएगा तो आपका sexual य्जी टेस्ट करना बहुत ज़्याद़ है उसके लब और एक टेस्टिस आप डेख सकते हैं इसी आप ज़्याँ प्रूटम मेन इंपोर्टेंट टेस्ट है ये टेस्ट करने बहुत ज़्याँजा जरूद का मतलब है कि एक आल्टा सुनोग्रफी टेस्ट करना चाहिए आपका जो दोनों टेस्टीस होता है टेस्टीस का पूरा ग्लैंड होता है टेस्टीस का जो ट्यूब होता है पूरा का पूरा टेस्ट किया जाता है आल्टा सुनोग्रफी करके देखा जाता है कि सच में आपका तो ने की टेश्टिस का साइच कितना है तो नीद्य कुंढ़ को सच अंदर कोई इंफिक्शन घगरा फैल प्हेल थे वह देखा जाता है यह टेस्ट बहुत ज्यादा important टेस्ट है इस टेस्ट आपको करना ही चाहिए जिसकी बदसे आपको सच में पता चल जाएगे कि आपका टेस्ट इस ठीक है नहीं कि देखिए आप लोगों को पता ही है कि स्पार्म का production सबसे ज्यादा होता है आपका टेस्टिस में दोनों टेस्टिस में इसलिए टेस्टिस का फोटो लेना यानि कि आल्टरसनोग्रफी करना बहुत ज़्यादा ज़रूद है उसके इलाबा और एक टेस्ट है आप देख सकते हैं यहाँ पर यूरीन R.E.M.E. यानि कि यूरीन का रूटीन एग्जामिनेशन और माइक्रोस्कोपिकल एग्जामिनेशन जिसकी बद से आपको पता चल जाएगा कि आपका यूरीन एडी ब्लाडर में आपका यूरीन में कोई भी इंफेक्शन फैल रहा है नहीं कोई भी डबली बीसी जा रहा है यानि R.B.C. यानि कि ब्लाड पास हो रहा है नहीं कोई भी इंफेक्शन प्रेजन ए तो पता चल जाएगा अगर आपका यूरीन एडी ब्लाडर में इंफेक्शन हो जाएगा तो बहुत सारा प्रॉब्लेम आएगा स्पार्म का प्रोडेक्शन में एफिक्ट हो कुरिन CS यानि कि काल्चरन सेंसिटिविटी टेस्ट किया जाता है तो दोस्तों कुल मिला कि कुछ इस टाइप का टेस्ट है इतना सारा टेस्ट आपको करना चाहिए आप देख सकते हैं यहां पर जो टेस्ट है एक दो तीन चार पांच छे साध हो गया साथ आट ने दस ग्य का सेंपल देना पड़ेगा बलाट का सेंपल देना पड़ेगा उसके इलाब आपको यूरीन का सेंपल भी देना पड़ेगा और आपका इस टेस्ट होगा तो इसका जो प्राइज है बहुत ज्यादा कम प्राइज में हो जाता है थोड़ा सा नीचे में लेके चलता हूं तो 8,000 से 8,000 तक पड़ सकता है, यानि कि आपका खर्चा हो सकता है, एक आइडिया में आप लोगों को दे देता हूं, यानि कि देखें, एप्रोक्सिमेट आइडिया में आप लोगों को दे देता हूं, जादा कम भी हो सकता है, उसके लबा आप इस साइड में देख सकते हैं अगर आप बहार में किसी भी लैब में करते हैं, बड़ा बड़ा जो लैब होता है, जैसे कि थाइरो कियार, डॉक्टर लाल पैत, उसके लिए बारेन बेक्सी, सिराम, तो उसका जो प्राइजेज होगा, बहुत जादा प्राइज हो जाता है, आप देख सकते हैं, 10,000 से लेक अप्ट्रोल रेट नहीन है, ऐप यरिडिए बंगऽ सकता है, लेकिन आप लोगों को एक एक प्रयव्शी मेट आइडिय में आप लोगों को दे दिया है, तो दोस्तों, अउसको अज़य बारे आप लोगों को इतना सग्हे करने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा, तो दोस्तो आई होब आज की इस वीडियो की माद्धाम से मैंने जो आप लोगों को एक एक चीज को डीटेल्स में बारे किसा समझाने का कोसिस किये मेल इनफर्टिलिटी का प्रोफैल के बारे में उम्मीन है कि आप लोग सब कुछ समझ गये हैं फिर भी अगर कोई भी कॉन्फिशन रह जाता है तो आप इस वीडियो का नीचे कॉमेंट सेक्षन में कुछ कॉमेंट करकर भी बदा सकते हैं अगर आप मेरे साथ लाइब चेट करना चाहते हैं कुछ सवाल पूछना चाहते हैं अगर आपको रिपोट पढ़ने में दिक्कत आ रहा है रिपोट आप समझ नहीं पा रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम आइडी पर रिपोट सेंड कर सकते हैं इंस्टाग्राम आइडी का डाइड लिंक भी आपको इसी वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा तो दोस्तों आने वाला एक वीडियो है का बहुत जल्द वहां पर मैं आपको बता दूँगा कि फीमेल इंपाटिल्री के लिए कौनसा कौनसा कौफाइल टेस्ट किया जाता है तो चलिए दोस्तों आज किस वीडियो के इपर खतम करते हैं मिलता नेक्स वीडियो में एक बिलको नेट अपक के साथ तबते के लिए थैंक यू सो माच एंड थैंक्स पर वाचिंग